अखिल भारतिये कॉंग्रिस कमेटी की इसे इस विशेश पत्रकार वारता का आयोजन गमगीन और दुख के माहौल में किया जा रहा है जब देश के अंदाता को और कानून को कुछला जा रहा है मैं अनुरोद करूंगा आदर्णिये शिरी राहूल गांधी जी से के वो आपके समक्ष अपनी बात आज रखेंगे आदर्णिये राहूल गांधी जी नमस्कार अब कुछ समय से हिंदुस्तान के किसानों पर सरकार का आक्रमन हो रहा है एक तो किसानों को जीब के नीचे कुछला जा रहा है उनका मर्डर किया जा रहा है बीजेपी के होम मिनिस्टर की बात हो रही है उनके पुत्र की बात हो रही है उन पे कोई आक्शन नहीं लिया जा रहा है दूसरी तरफ पूरे देश के किसानों पर systematically एक के बाद एक एक आकरमन हो रहा है पहला पहला आकरमन लैंड एक्विजिशन बिल को रिवर्स करने का दूसरा ये जो तीन नए कानून लाएं हैं और आज systematically जो किसानों का है उनसे छीना जा रहा है और ये सब के ये चोरी सब के सामने हो रही है इसलिए देश के किसान दिल्ली के बाहर बैठे है कल प्रधान मंत्री जी लखनव में थे मगर प्रधान मंत्री जी लखिमपूर खेरी नहीं जा पाए पोस्मॉटम ठीक से नहीं किया जा रहा है और systematically जो भी कुछ कहे उसको बंद किया जा रहा है अज दो चीफ मिनिस्टर के साथ हम लखनौ जाने की कोशिश करेंगे लखिमपूर केरी जाने की कोशिश करेंगे उन परिवानों से मिलने की कोशिश करेंगे बताएगे शुक्रिया विल है वजन पर गाम築टिन सांजीख सुछ प्टेस्स अब्सकेसगाँ कर देखिए अप्रप्तिश्टार अ्रुटर्प्रणाय है, कि अफेजिए क्या ए प्रस कोफरेंद आप ट्रुटर कोप्राइश अप्राइश। in Uttar Pradesh. I would recommend that you don't try and distract that. I am here to speak on that issue. I am not going to get involved in that. If you are interested in asking a question about the farmers, you are welcome to do so. It is a, as I said, it is a systematic attack on the farmers of this country. And it is arrogance because the government does not realize or understand the power of the farmers. And they are provoking the farmers, they are insulting the farmers, they are killing the farmers. This is a very dangerous and bad idea. Siddharth from ANI. Yes. 144 पाँच लोगों को रोकता है तीन लोग section 144 में जा सकते हैं तो हमने उनको चिठी लिख दी है ये जो ये जो यूपी में हो रहा है किसानों को मारा जा रहा है मगर इससे पहले हात्रस में भी हुआ था और उनके एक MLA ने भी रेप किया था तो ये systematically ये एक नई तरीके की करना चाहते हैं कर सकते हैं चाहिए वो बलतकार हो किसानों का खून हो और जो मारते हैं जो रेप करते हैं वो जेल के बाहर होते हैं और जो मरते हैं वो जेल के अंदर जाते हैं Thank you sir. Aashish from ABP मतलब हम वहां जाके देखना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, परिवार को सपोर्ट देना चाहते हैं, सिरुफ यहां हमें रोका जा रहा है, बाकी पार्टियों को जाने दे रहे हैं, हमने क्या गलती की है? और जहां तक प्रियंका की बात है, ठीक है, प्रियंका को बंद किया है, मगर यह मामला किसानों का है. थैंक यू सर, नीरज फ्रॉम टीवी एटी. देखिए, यह मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ, जैसे अभी आपने बोला, यह राजनेती हो रही है. देखिए, हमारा काम, ओपिजिशन का काम, प्रेशर बनाने का होता है. जब हम प्रेशर बनाते हैं, तब वहाँ पे कारवाई होती है. हाथरस में हमने प्रेशर बनाया, तब जाके कारवाई हुई. सरकार चाहती है, कि हम इस मुद्दे को उठाएं ना प्रेशर ना बनाएं. कि जन्होंने मर्डर किया, वो भाग के निकल जाएं. अगर हाथरस में हम गए नहीं होते, वहाँ पे जिसने जन्होंने बलत कार किया था, वो सब स्कॉट फ्री निकल जाते. अगर हमने उससे पहले उनके MLA के बारे में नहीं बोला होता हुआ, वो भाग जे निकल जाते. तो इसलिए हम दबाव डाल रहे हैं. हम दबाव क्यों डाल रहे हैं? क्योंकि एक किसानों के साथ गलत काम किया गया है. उनको मारा गया है. और सच मुझ बताओं तो यह आपका काम है. आप लोग तो करते नहीं हों. जो आपकी जिम्मेदारी हो, उसको तो आप निवाते नहीं हो. उल्टा आप सवाल पूछते हो, कि यह पॉलिटिक्स हो रही है. आपकी जिम्मेदारी भी है. उसको तो आप भूल गए. और फिर कहते हो, हमें कहते हो. Thank you. News Nation से मोहित. क्योंकि देश का जो धांचा है, इंस्टेटूशनल जो स्ट्रक्चर है, उसको BJP RSS ने काबू कर लिया है. और ये सिरफ मीडिया की बात नहीं है. आप जानते हो मीडिया को किस प्रकार से कंट्रोल किया जाता है. इसी प्रकार से हिंदूस्तान के सब इंस्टिटूशन को कंट्रोल किया गया है. Simple answer. Thank you sir. NDTV. Dictatorship देखिए, यहाँ पे जो democracy हुआ करती थी, आज हिंदूस्तान में dictatorship है. सीदी जी बात है. राजनेता उत्तर प्रदेश में नहीं जा सकते. कल से हमें कहा जा रहा है कि भाईया आप उत्तर प्रदेश नहीं जा सकते. 36गर के चीफ मिनिस्टर जाते हैं, किसानों से मिलने जाते हैं, उनको कहा जाता है section 144. ये कहते हैं, मैं तो अकेला हूँ. 144 कैसे लागू होगा? कोई जवाब नहीं. अब dictatorship किस बात की है? क्यों dictatorship? क्योंकि भयंकर चोरी हो रही है. जो small medium businesses हैं, छोटे भी अपारी हैं, उनसे चोरी हो रही है. किसान हैं, उनसे चोरी हो रही है. और जो आम जनता है, उनके जेव में से चोरी हो रही है. पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ते जाते हैं. और जो हिंदुस्तान की आवाज है, उसको कुछला जा रहा है. सुनील. स्सरी उनसे ठीस साख में पीज़ कियें। स्पूंगी भीजि़ पिरीजस पूलागीज़ किसे ब farming pierC8 रेंच., पकर पिरीएक बड़ते मेंसे हॉपिए उनकोरी कि से उनके चोरी कि यह हैं, कि अजिब कि है, इन पैफनके पीज़ किए बड्यरार है. See, it is a narrative that is being built by the forces that I mentioned, it is a narrative that is built using instructions, it is built using the police, it is built using all these different structures. But what you will find, is that there is a limit to this narrative and you will find sooner rather than later, there will be an explosion the size of which people are not understanding. So what we are trying to do is, we are trying to tell the government, let the democratic process work, this is what the country is about, do not interfere with the democratic process because it is a safety valve. If you shut the safety valve, other types of problems will come. So we are pushing for maintaining the democratic process. We are also pushing, when we go, when the chief ministers, myself, others go to visit this family, we are trying to give them confidence that in this country you cannot be run over by a criminal who calls himself the home minister's son and then nothing happens. We are not going to allow that. That is the message we are trying to give him. It is a message of hope. Right? Today, those families do not have hope. Today the farmer does not have hope. That is what we are doing. But there is also the… One second. Sunil, please do not mind. One question at a time, there are other friends waiting. Supriya, please. Yes, sir. देखिए, चाहिए प्रियंका हो, चाहिए मैं हूँ, चाहिए हमारे फैमिली का कोई भी हो, हमारी ये training है, सालों पुरानी training है, ये training हमें family, हमारी परिवार देता है, तो उससे कुछ फरक नी पड़ेगा. नहीं, land acquisition बिल का मैंने आप से कहा, कि ये systematically किया जा रहा है. Land acquisition, farm laws, ये किसानों का जो है, उनसे चीनने का तरीका है. Thank you, sir. Supriya, no, Vijaya from India TV. सबसे पहले, सबसे पहले मैं वहाँ जाकर बात समझना चाहता हूँ, ग्राउंड रियालिटी क्या है? क्यूंकि ground reality, सच्मुच में ground reality अभी तक किसी को नहीं मालो. ठीक है? तो सबसे पहले हम वह जाकर समझना चाहते हैं, इसलिए हम लखना हूँ जाने हूँ. Rajat. Last question. Yes. बिना तो कुछ नहीं होगा. मगर प्रेश्र डालेंगे, कोशिश करेंगे. बट यह देखिए, आप सवाल जो पूच रहे हैं, यह ridiculous सवाल है. क्यूंकि डिमोक्रिसी में ऐसा सवाल उठना ही नहीं चाहिए. कि आप कह रहे हो कि देखो भाई, वहाँ पे किसी ने आप सवाल नहीं पूचा जा सकता है. टी-एमसी और भीमार में. देखिए, जैसे मैंने आपको बोला, यह हम opposition unity, बहुत अची चीज़े होनी चाहिए, मगर यह जो press conference है, यह किसानों का press conference है. हम डिस्ट्राइक नहीं करना चाहते हैं, जिन लोगों को वहाँ मारा गया है, हम इज़त रखना चाहते हैं और उन्हीं की बात करना चाहते हैं यहाँ. जिन लोगों की बात करना चाहते हैं, जिन लोगों की बात करना चाहते हैं, डिस्ट्राइक नहीं करना चाहते हैं, में पर चाहते हैं, जिन लोगों हैं, धिन में लोगों हैंचे फिर्टों की बात करना चाहते हैं, आपो जपना प्रिकान अपना